आज हम डिस्कुस करेंगे चार्ट नमबर टू की एक्सिसाइज 2.4 का बहुत जादा इंपॉर्टन कोश्चन दाटर्स कोश्चन आब फाइव हमने अपनी प्रीडियोस में डिस्कुस करें हैं इसी चाप्टर के कोश्चन्स मुस्ब वीडियोस का लिंक हम नीचे डिस्किप् 4 minus 6x3 plus 16x2 minus 25x plus 10 is divided by another polynomial x2 minus 2x plus k the remainder came out to be x plus a find k and a यहां पर हमें एक पॉलिनॉमिल दे रखा है उस पॉलिनॉमिल को हम नेम देंगे px का so px is the polynomial that is variable उसमें x है इसमें हमने px ले लिया यह पॉलिनॉमिल हमें mainly दिया हुआ है वो कहता जब आप इस polynomial को दूसरे polynomial से divide करोगे जो दूसरा polynomial दे रखा है उसको हम नेम दे देते हैं gx so find gx की value दे रखी है x squared minus 2x plus k तो कहता जो remainder आएगा remainder means rx वो है x plus a तो आपने k और a की value जो है वो find out करनी है देखो remainder तभी आएगा जब आप long division का यहां पर use करोगे है ना तो long division method से इसको हम practically divide करके देख लेते हैं भई आच्छल में remainder आएगा कितना तो यहां पर हमारे पास है x power 4 minus 6x cube plus 16x square minus 35x plus 10 इसको हमने divide करना है x square minus 2x plus k से सो यहां पर हम side पर rough work कर देते हैं सबसे पहले यहां पर x power 4 है और हमारे पास x power 2 है कितनी पार कम है x की? x की 2 parts कम है so that means यह जो पूरे का पूरा divisor है इसको आप multiply करोगे किस से? x square से जब आप इसको x square से multiply करोगे आपके पास यहां पर बन जाएगा x power 4 minus 2x cube plus k x square so यहां पर बन गया आपने x square से multiply करा अंदर आगया x power 4 minus 2x cube plus k x square अब हो जाएंगे जी साइन्स चेंज फरस्ट आप हमने same कराने थी बन गई अब हम करेंगे साइन्स चेंज तभी तो first time जो है वो कट जाएगी यहां पर यह first time कर गी minus plus minus पर sign तो बड़े वाले का आएगा so यहां पर आगया minus 4x cube यह देखो यहां पर 16x square है यहां पर minus k x square है 16 और k सब ट्राट नहीं हो सकते हम क्या करेंगे x square common निकालेंगे अंदर बच गया 16 minus k 16 के साथ भी x square था और k के साथ भी x square तो हमने x square common निकाल दिया अंदर बच गया 16 minus k minus इसलिए क्योंकि k के साथ अब जो sign है वो minus का है आगे minus 25x और plus 10 as it is नीचे हमने carry कर ली है अब यहाँ पे x cube है अब यहाँ पे x cube है हमारे पास x square है और साथ पे minus 4 भी है so that means यह जो पूरे का पूरा device है अब आप उसको multiply करोगे किस से उसको multiply करोगे minus 4 x से so यहाँ पे आपके पास बन जाएगा minus 4 x cube minus into minus plus 4 x into 2 x is 8 x square minus 4 k x so यहाँ पे आपने minus 4 x से multiply करा और आपके पास बन गया minus 4 x cube plus 8 x square minus 4 k x अब हो जाएगे जी sign change minus change हो जाएगा plus में plus change हो जाएगा minus में और यहाँ पे minus है तो plus लग जाएगा यहाँ पे हो गई cutting अब देखो इसके साथ भी x square है और इसके साथ भी यहाँ पे 8 plus में नहीं minus में लेना है तो 16 minus 8 तो हो गया ताटस कितना 8 और पीछे minus के bracket लग गई उसके बाहर आगया x square आगे यह minus 25 x है और यह plus 4k x है तो हम ऐसे करते हैं यहाँ पे हम लगाते हैं plus bracket के बाहर लिखते हैं x अंदर उसके coefficients लिखते हैं यहाँ पे x का coefficient है minus 25 और यहाँ पे plus 4k और पीछे का plus 10 as it is अब देखो यहाँ पे x square है यहाँ पे इसके सब multiply हो रहा है 8 minus k x square तो वहाँ पे भी है पर वहाँ भी 8 minus k तो नहीं multiply हो रहा so that means इस बारी आपको यहाँ पे कर देती हूं rough work इस बारी यह जो आपको divisor है इसको आपको multiply करना पड़ेगा 8 minus k से तो जब आप इसको 8 minus k से multiply करोगे तो देखते हैं क्या बनेगा यहाँ पे बन जाएगा 8 minus k into x square देखो 8 minus k को जब हम minus 2 x से multiply करेंगे तो bracket के बाहर आएगा x अंदर आएगा minus 2 को आपने 8 से multiply करा minus 16 minus into minus is plus 2k उसके बार यह जो k है उसको आप 8 minus k से multiply करोगे यहाँ पे बन जाएगा 8k minus k square इसको हम bracket में लिख लेते हैं यहाँ पे clear हो रहा है इस वाली हमने 8 minus k से multiply किया और हमारे पस बन गया 8 minus k into x square देखो वाली टर्म है minus 16 plus 2k into x then plus 8k minus k square अब क्या होएगा यहाँ पे signs change हो जाएगे यह positive है negative में convert हो जाएगा यह positive है negative में convert हो जाएगा यह positive है negative में convert हो जाएगा यह first term जो है opposite signs है fine term so same है तो यहाँ पे होगी cutting इसका अब देखो x आ गया बाहर अंदर क्या बच गया यह minus 35 plus 4k minus into minus is plus 16 minus into plus is minus 2k और यहाँ पे plus 10 यहाँ पे bracket के बाहर minus है तो minus 8k and minus into minus is plus k square fine अब यहाँ पे x है और यहाँ पे हमारे पास x square है तो आगे division continue नहीं हो सकती तो यह आ गया जी remainder तो यहाँ पे हमारे पास remainder है minus 25 plus 4k plus 16 minus 2k into x plus 10 minus 8k plus k square अब एक remainder हमें question में भी दे रखा है that is x plus a अब हम x वाले coefficient को अब question में हमारा target है a और k find out करने का तो उसको करने के लिए यहाँ पे हम comparing करेंगे coefficients की on comparing the coefficient of x x के coefficient compare कर देते हैं इधर x के साथ क्या multiply हो रहा है 1 so यहाँ पे बन गया 1 is equals to minus 9 plus 2k यह minus 9 है आप इसको left in side पे लाओगे तो यह plus 9 में change हो जाएगा तो 9 plus 1 is 10 so यहाँ पे बन गया 10 is equals to 2k 2 multiply हो रहा है left in side पे जाके divide हो जाएगा और k की value आजाएगी 5 जैसे हमने x के coefficient compare करें अब हम constant terms compare करेंगे so constant term है इदर a और इदर यह so यहाँ पे हमने compare करी constant terms a की value आगी equals to 10 minus 8k plus k squared luckily हम k की value find out कर चुके हैं so how value यहाँ पे हम fit करेंगे यहाँ पे बन गया 10 minus 8 into 5 plus 5 is squared so 10 minus 8 into 5 is 40 plus 25 so 10 minus 40 is minus 30 minus 30 plus 25 is minus 5 so a की value आगी minus 5 और k की value हमने निकाली थी 5 अगर आपको यह concept clear होता है तो हमें comment करके जरूर बताएगा and do not forget to press the bell icon for latest notifications on our channel thanks for watching यह मनी आवकोंड़ क्ड़र श्रिस्थे झाल झाल